मैं बाल में की हूँ? मैंने ही रमायन जैसे महागरंद की रचना की है इस महागरंद में भवाण श्री राम जी है, सीधा माता है, लक्षमन जी है, भरत जी है, वीर हनुमान जी है आज दिपावली जैसे पावन अवसर पर मैं राम जी के बारे में कुछ कहाना चाहता हूँ भगवान स्री राम जी पूरे दुनिया के सामने उच्च कोटी के किर्दार, मांसिक संतुलन, वीता और मर्यादा की प्रतिमा के रूप में पूजे जाते हैं उन्होंने हम सब को सिखाया है कि पुत्र धर्म, बड़े भाई का धर्म, सिपाही का धर्म, पती का धर्म, दोस्ती का धर्म और एक राजा का धर्म कैसे निभाया जाता है बिना किसी दोईश के पिता की आग्या का पानन करना हर एक पुत्र का करतावे है एक घमंडी और पापी राक्षा से युद्ध करना और उसके लिए खुद को सक्षम बनाना हमारा फर्ज है पत्नी को सम्मान का इस्थान देना और उसकी रक्षा करना भी प्रभु राम ने हमें सिखाया है छोटे भाई को कुद्र समान समझना और उसका मार दर्शन करना प्रभु ने ऐसा साक्षा करके हमें दिखाया है मुश्किल की घड़ी में मित्र के साथ खड़े होना और उसको कठिनाई से बाहर निकालना प्रभु राम ने हमें सिखाया है एक राजा को प्रजा के सामने एक सज्च नायक के रूप में उभरना चाहिए जिससे उसके किरदार का हर को आनूसरन कर सके प्रभु राम ने हमें यह भी सिखाया है कि हर मुश्किल की घड़ी में हमें मालसिक संदुलन को बग्रार रखना चाहिए और मुश्किल का डट कर सामना करना चाहिए प्रभु राम का जीवन हम सब के लिए मार्दर्शन के लिए है हम सब को उनके दिखाय हुए रस्ते पर उनके सिखाय हुए ढंग से चलना चाहिए ऐसा करने से यह सारा संसार राम में हो जाएगा और हर एक इंसान अच्छाई और सच्चाई की प्रतिमा बन जाएगा आएं आज दिवाली के दिन इसी दिशा में चलते हैं जै श्री राम